हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel E teacher में। दोस्तों लेकर आए हैं ज़रूरी जानकारी इस वीडियो में सभी साथी कर्मचारियों के लिए। अक्सर कर्मचारियों के लिए कई प्रकार के प्रश्न आते हैं सामने, चाहे वो वेतन है, एरियर है, लीव है, कोई कटौती को लेकर है, paymanager से संबंधित है, इंक्रीमेंट, प्रोबेशन, स्थायीकरण, यानी कर्मचारियों को कई तरह की समस्याओं का साम, आ, सामना करना पड़ता है। तो ऐसे ही समस्याओं से रिलेटेड कुछ प्रश्न लेकर आए हैं हम सभी साथियों के लिए और उनका समाधान। तो राज्य कर्मचारियों के लिए वेतन, एरियर, लीव, कोई कटौती को लेकर जो भी प्रकार के प्रश्न मन में हैं, कुछ प्रश्न लेकर आए हैं और उनका समाधान लेकर आए हैं इस वीडियो में। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आगे भी सभी तरह के अपडेट हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे। तो शुरू करते हैं सबसे पहला प्रश्न जो हमारे साथी कर्मचारी और राज्य कर्मचारियों के लिए जो जरूरी है या उनके मन में इस प्रकार की शंकाएँ आती है। तो सबसे पहले बात करेंगे, एक प्रश्न है वो ये है कि मैं मेडिकल डिपार्टमेंट में हूँ, कोविड नाइन्टीन प्रकरण के कारण सभी अवकाश निरस्त होने के कारण मैं पितृत्व अवकाश का उपयोग नहीं कर पाया और तीन महीने भी पूरे हो गए हैं। अगर कोविड के बाद पितृत्व अवकाश ले सके ऐसा कोई प्रावधान हो तो बताइए। तो इस प्रश्न का उत्तर यही है दोस्तों कि पितृत्व अवकाश जो नियमानुसार है प्रस्तुति के तीन महीने की अवधि में भीतर भीतर देय होता है। कोई भी ऐसा कर्मचारी जो पितृत्व अवकाश का उपभोग करना चाहता है तो प्रस्तुति के तीन महीने की अवधि में वह देय होता है। इसमें फिलहाल कोई शिथिलन या कोई प्रावधान नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि तीन महीने पूरे हो गए तो उसके बाद भी उपभोग लेना चाहते हैं तो इसका कोई प्रावधान या शिथिलन नहीं है, उसका उत्तर यही है। अगला एक प्रश्न आता है जो सबके मन में कई बार आता है, कर्मचारियों के मन में, वो ये है कि अगर कोई कर्मचारी है फर्स्ट ग्रेड में उसने 30 जून 2017 को मध्याह्न पश्चात ज्वाइन किया था, इसलिए उसका स्थायीकरण हुआ है वो 1 जुलाई 2019 को हुआ, तो 1 जुलाई 2019 को इंक्रीमेंट उसको मिलेगा या नहीं? तो दोस्तों इसका उत्तर यही है कि दो वर्ष पूर्ण होने पर दिनांक 1 जुलाई 2019 को उसका वेतन निर्धारण तो हो जाएगा यानी स्थायीकरण, और जो इंक्रीमेंट मिलेगा वो मिलेगा 1 जुलाई 2020 में मिलेगा ऐसे कर्मचारी को। इसके अलावा एक अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, वो ये है कि 1 जुलाई को यदि पितृत्व अवकाश पर हो तो इंक्रीमेंट प्रभावित होता है या नहीं, और यदि इंक्रीमेंट प्राप्त कर लिया हो तो क्या होगा? तो अगर 1 जुलाई को यदि कोई कर्मचारी पितृत्व अवकाश पर है और इंक्रीमेंट अगर प्रभावित होता है तो कैसे क्या होगा? तो इसका उत्तर इस प्रकार है दोस्तों, अगर कोई कर्मचारी, राज्य कर्मचारी सीएल के अलावा किसी अन्य अवकाश पर रहता है 1 जुलाई को, तो नियमित वेतन वृद्धि तो 1 जुलाई को ही लगती है, जो वार्षिक वेतन वृद्धि इंक्रीमेंट लगता है 1 जुलाई को ही लगती है, परंतु उसका आर्थिक लाभ जो है वह अवकाश से पुनः जब भी कार्यभार ग्रहण करेगा तो उस कार्यभार ग्रहण करने की तिथि से देय होता है। ऐसे मामलों में किसी ने आर्थिक लाभ अगर 1 जुलाई से आहरित कर लिया है तो उसे जो अंतर्राशि है उसकी वसूली की जाएगी। तो इंक्रीमेंट तो 1 जुलाई को ही लगेगा, लेकिन जो वापस जब आर्थिक लाभ उसे मिलेगा अवकाश से पुनः कार्य ग्रहण करने की तिथि से देय होगा। अगर ऐसे मामले में किसी ने आर्थिक भाग जो लाभ होता है वो 1 जुलाई से आहरित कर लिया है तो उससे जो अंतर्राशि होती है उसकी वापस वसूली की जाएगी। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, वो हमारे साथी कर्मचारियों के लिए वो ये है कि अगर मैं पूर्व में पुलिस कांस्टेबल था और वर्तमान में पुलिस में मैंने 16 जनवरी 2016 को ज्वाइन किया था। पुलिस विभाग में मैंने कांस्टेबल में 16 जनवरी 2016 को ज्वाइन किया था। पुलिस सेवा से रिलीव होकर अब मैं उनतीस अगस्त 2019 को तृतीय श्रेणी शिक्षक यानी थर्ड ग्रेड टीचर के रूप में पद पदभार ग्रहण कर लिया है। तो मुझे नौ साल बाद एसीपी में क्या फ़ायदा मिलेगा, कृपया बताएँ। तो इस प्रश्न का उत्तर इस प्रकार है दोस्तों, चूँकि कांस्टेबल पद का जो लेवल है अध्यापक के लेवल से कम है, इसलिए अध्यापक के पद पर सीधी भर्ती पर जो कार्यगण तिथि से नौ अठारह सत्रह वर्ष की गणना एसीपी के लिए की जाएगी, यानी नौ अठारह सत्रह नौ, सॉरी, नौ अठारह सत्ताईस वर्ष का नियम लगेगा। इसके साथ ही समान लेवल से समान लेवल के अन्य पद पर जब नियुक्ति होती है तो पूर्व पद की सेवा अवधि भी केवल एसीपी गणना के लिए योग्य होती है, पदोन्नति के लिए योग्य नहीं होती है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों हमारे सामने कर्मचारियों से रिलेटेड ही है, वो ये है कि नवनियुक्त कार्मिक है अगर कोई, तो उसको एनपीएस के लिए जो प्रा, प्राण फॉर्म होता है उसको ऑनलाइन भरना चाहिए या ऑफलाइन, कृपया सटीक सलाह देवें। तो इसका उत्तर यह है कि प्राण नंबर जारी करवाने हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र सबमिट किया जा सकता है, लेकिन ऑनलाइन जारी प्राण नंबर का स्टेट गवर्नमेंट में इंटर सेक्टर जो शिफ्टिंग करवाना पड़ता है, इसके बिना कार्मिक की एनपीएस कटौती खाते में जमा नहीं होती है। इसके साथ ही ऑनलाइन जनरेट प्रमाण पत्र का जो स्टेट गवर्नमेंट में सेक्टर शिफ्टिंग में सभी संलग्न दस्तावेजों की जाँच होती है, जिससे शिफ्टिंग में बहुत विलंब भी हो जाता है। अतः इस संबंध में जीपीएफ विभाग द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार जीपीएफ ऑफिस में ऑफलाइन प्राण का जो आवेदन पत्र भरकर देना अच्छा रहता है और प्राण नंबर जनरेट करवाया जाना ही चाहिए। ऑफलाइन ज़्यादा बेटर रहेगा। इसमें एनपीएस की कटौती जो होती है वह तुरंत खाते में जमा भी होने लगती है, तो ऑनलाइन की जगह ये ऑफलाइन ज़्यादा उपयुक्त रहेगा। इसके अलावा अगला प्रश्न आता है दोस्तों हमारे कर्मचारियों से रिलेटेड, वो ये है कि मई 2020 के बिल में मार्च 2020 की SI की कटौती करनी है, ठीक है, तो क्या SI अधिक घोषणा पत्र बिल के साथ अपलोड करने हैं जो कि मार्च 2020 के बिल के साथ अपलोड नहीं किए थे अधिक घोषणा पत्र? तो इसके संबंध में ये है कि पंद्रह पाँच को जो आदेश जारी किए गए हैं वित्त विभाग राजस्थान द्वारा, वो ये है कि ऐसे कोई निर्देश नहीं है। फिर भी यदि आप प्रथम घोषणा पत्र व अधिक घोषणा पत्र अपलोड कर देते हैं तो कोई आपत्ति नहीं है, आप उनको अपलोड कर सकते हैं। ऐसा ही कटौती को लेकर जो मई 2020 के बिल में मार्च 2020 की कटौती करनी है। अगला प्रश्न है दोस्तों साथी कर्मचारियों के लिए, वो ये है ग्रेचुइटी से संबंधित। ग्रेचुइटी सामान्य डेथ पर मान्य है या दुर्घटना डेथ पर ही मान्य है? तो दोस्तों ग्रेचुइटी सभी कार्मिकों को मिलती है, इसके लिए डेथ होना जरूरी नहीं है। सेवानिवृत्त कार्मिक को भी ग्रेचुइटी का भुगतान होता है, परंतु मृत्यु उपरांत इसके भुगतान के नियम अलग होते हैं व इसके गणना करने का तरीका भी थोड़ा भिन्न हो जाता है। तो ग्रेचुइटी सभी कार्मिकों को मिलती है, चाहे इसके लिए डेथ होना जरूरी नहीं है। अगला प्रश्न है हमारे कर्मचारियों से रिलेटेड, वो ये है paymanager से संबंधित कि paymanager पर एक कर्मचारी की जन्म तिथि है दस पाँच उन्नीस सौ तिरसठ और सेवानिवृत्ति की तिथि उसकी लग गई है पाँच दस दो हज़ार तेईस।
अब जबकि नियमानुसार उसकी होनी चाहिए इकतीस पाँच दो हज़ार तेईस करनी है, इसमें सुधार कैसे होगा? तो जन्म तिथि का उचित प्रमाण पत्र व सेवा पुस्तिका के प्रथम पेज की प्रमाणित फोटोकॉपी साथ लगाएँ और ट्रेजरी में आवेदन करें। यह सुधार ट्रेजरी आपके ट्रेजरी ऑफिस से कोषालय कार्यालय से हो जाएगा। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है दोस्तों कर्मचारियों से रिलेटेड, वो ये है मार्च 2020 की जो SI कटौती हो रही है तो कटौती को पे मैनेजर पर सिस्टम में से मई के बिल प्रोसेस करने और अपने आप SI एरियर में शो हो रही है, यानी कि मार्च 2020 की SI कटौती तो पीए पे मैनेजर सिस्टम से मई के बिल प्रोसेस करने पर अपने आप ही SI एरियर के रूप में शो हो रही है, लेकिन SI ऋण की कटौती है वो डबल नहीं हो रही, तो उसको कैसे अपडेट करेंगे? तो पंद्रह पाँच दो हज़ार बीस के बीमा विभाग के जो आदेश आए हैं मार्च 2020 की बकाया SI प्रीमियम की राशि मई 2020 के बिल से कटौती की जानी है, अतः पे मैनेजर सिस्टम को अपडेट उसके अनुरूप अपडेट कर दिया गया है। और मई 2020 का बिल प्रोसेस करने के बाद बकाया SI की राशि ऑटो SI के रूप में प्रदर्शित आउटर इनर एंड शेड्यूल में प्रदर्शित हो जाएगी। यदि कोई कार्मिक अपने राज्य बीमा लोन की किस्त जो माह मार्च की बकाया उसे मई में कटवाना चाहते हैं तो उसकी सहमति से एम्प्लॉय पे डिटेल्स में लोन की राशि बिल प्रोसेस करने से पहले डबल कर देवें और उसके बाद बिल बन जाएगा। तो ये SI कटौती को लेकर प्रश्न है। इसके अलावा अगला प्रश्न है दोस्तों वो ये है कि मेरा जो जन्म है, सॉरी मेरी प्रोबेशन काल जो है 10 जनवरी 2015 को पूर्ण हुआ और 1 जुलाई 2016 को इंक्रीमेंट दिया गया, क्या यह सही है? तो इसका उत्तर इस प्रकार है दोस्तों, कर्मचारियों के लिए छठे वेतनमान में नेक्स्ट इंक्रीमेंट के लिए उस पे बैंड में छः महीने की सेवा अनिवार्य थी, अतः 1 जुलाई 2016 को ही इंक्रीमेंट मिलेगा, यह सही है। अब सातवें वेतनमान के अनुसार प्रोबेशन पूर्ण होने के बाद वेतन निर्धारण होने की तिथि से नेक्स्ट आने वाली 1 जुलाई को इंक्रीमेंट मिलेगा। तो ये थे प्रश्न कर्मचारियों से रिलेटेड। अगला प्रश्न है हमारे डीए को लेकर। अगर हमारा डीए एरियर के बिल 8 दिन पहले ट्रेजरी से पास दिखा रहा है पर अभी तक जमा नहीं हुआ, ऐसा क्यों हो रहा है? तो डीए के एरियर बिल को लेकर प्रश्न जो था उसका उत्तर इस प्रकार है कि बिल पास होने के बाद जयपुर से ई सी एस कार्यालय जो होता है उसके पास जाता है, जो अभी राशि की उपलब्धता पर हो रहा है। उसके बाद ही राशि कर्मचारियों के खातों में जमा होगी। इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि जयपुर से ई सी एस जो कार्यालय है वो राशि उपलब्ध होने के बाद अप्रूव करेगा, उसके बाद ही खा, खातों में कर्मचारियों के ट्रांसफर की जाएगी राशि। तो ये प्रश्न है कर्मचारियों से रिलेटेड। एक और कर्म प्रश्न है जो हमारे पास कार्मिकों से रिलेटेड, वो ये है कि एक कार्मिक का प्रोबेशन 22 फरवरी को पूर्ण हुआ था, मार्च तक प्रोबेशन पूर्ण होने के आदेश भी हो गए, फिर परंतु एचओडी से पे मैनेजर पर संशोधन मई में हुआ। अब उस कार्मिक की राज्य बीमा कटौती नहीं हो रही है, SI पॉलिसी नंबर मैंडेटरी का मैसेज भी आ रहा है, तो क्या समाधान करें? यानी कि उसके SI नंबर भी नहीं है, तो अब क्या करेंगे? तो मास्टर डेटा में नंबर टैब में आप क्या करेंगे, SI policy number zero three two zero two zero लिख दो और SI की कटौती ऐड कर दो। फिर पॉलिसी जारी जब होगी तो सही पॉलिसी नंबर जो है न लिखकर उसको एडिट कर देंगे। यानी ये जो नंबर है ये अभी हम टेम्परेरी लिख रहे हैं zero three two zero two zero लिख के, फिर सही पॉलिसी आने पर उसको जो एडिट कर सही नंबर लिख सकते हैं, सही पॉलिसी वाले नंबर। तो इस प्रकार से ये समस्या का समाधान हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों कार्मिकों से रिलेटेड ये सारे प्रश्न जो है कर्मचारियों से रिलेटेड थे इस वीडियो में। आशा है आपको ये सारे प्रश्नों के उत्तर मिले होंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching our channel E teacher.